हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं doctor Sunil Baghel, physiotherapist. Friends, आज मैं फिर आप लोगों के लिए एक नया हेल्थ रिलेटेड टॉपिक लेकर आया हूं, जिसमें हम आज बात करेंगे कि इन सर्दियों के मौसम में, बदलते मौसम में किस तरीके से आपको अपने शरीर का खास ख्याल रखने की ज़रूरत है। आप में से बहुत सारे लोग वर्किंग होंगे, उन्हें भी अपनी दिनचर्या में कुछ चीज़ों को मेंटेन करने की ज़रूरत है, क्योंकि बदलते मौसम के साथ आपकी बॉडी में बहुत सारे चेंजेस होते हैं, आपकी बॉडी की सेंसिटिविटी भी बढ़ जाती है, जिसके कारण आपको नई प्रॉब्लम को फेस करना पड़ सकता है। इसलिए कुछ बातों का आप अगर ध्यान रखेंगे तो उन समस्याओं को होने से रोक सकते हैं। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो पुराने क्रोनिक जोड़ों के दर्द, क्रोनिक अर्थराइटिस की प्रॉब्लम से जूझ रहे होंगे। आप में से कुछ लोग न्यूरो के पेशेंट्स भी हैं, जो लोग हेमिप्लीजिया, पैराप्लीजिया, स्ट्रोक पेशेंट्स हैं, जिनको इस बदलते मौसम में कुछ खास ख्याल रखने की ज़रूरत है अपने जोड़ों का, मांसपेशियों का, क्योंकि इस मौसम में आपकी बॉडी का सर्कुलेशन कम हो जाता है, जिसके कारण आपके जॉइंट्स में, मसल्स में स्टिफनेस आती है और आपकी पेन की सेंसिटिविटी बढ़ जाने के कारण आपको पेन का आभास भी बहुत ज़्यादा होता है। इसके साथ ही साथ आपको खान पान का भी ध्यान रखने की ज़रूरत है, डाइट न्यूट्रिशन का बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। जो लोग जोड़ों के दर्द, मांसपेशियों के दर्द से परेशान है, लंबे समय से किसी बीमारी से जूझ रहे हैं जिसमें अर्थराइटिस, slip disc, sciatica जैसी समस्याएं शामिल है, तो उन लोगों को अपनी बॉडी का कुछ स्पेशल केयर करने की ज़रूरत है, जिसमें जो लोग एक्सरसाइज बंद कर चुके हैं उन लोगों को वापस अपनी एक्सरसाइज को स्टार्ट करना है, और अगर क्रोनिक पेन है तो फिजियोथेरेपिस्ट की सलाह लें और फिजियोथेरेपिस्ट के सुपरविजन में अपनी एक्सरसाइज और ट्रीटमेंट को स्टार्ट करें, क्योंकि इस मौसम में आपकी बॉडी की सेंसिटिविटी बढ़ जाने के कारण आपके जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाती है, मसल्स की स्ट्रेंथ भी वीक होती है और आपकी इम्यूनिटी पे भी इसका असर आता है। तो इसलिए आपको रेगुलर एक्सरसाइज, डाइट न्यूट्रिशन का ध्यान रखने के साथ ही साथ सुबह 7 से 9 के बीच में 15 से 20 मिनट धूप में बैठे, जिससे आपकी बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहे और विटामिन डी भी आपको मिले, जिससे आपके जोड़ मजबूत बने रहें। बहुत सारे ऐसे हेमिप्लीजिया, पैरालिसिस के पेशेंट हैं जिनके शोल्डर में प्रॉपर मूवमेंट नहीं है, तो उन्हें भी जॉइंट्स में स्टीफनेस और पेन बहुत ज़्यादा होता है, तो उन्हें भी हल्की आप गर्म पानी की सिकाई करवाएं और रेगुलर एक्सरसाइज पर फोकस करें। और जितने भी पेशेंट हैं उन्हें ध्यान रखना चाहिए कि ठंड का मौसम है, इसलिए गर्म चीज़ें ही खाएं। और इसके साथ ही साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आप सभी लोगों को फॉलो करना है, और वो है आपकी बॉडी का वाटर लेवल। जी हाँ फ्रेंड्स, ठंड के मौसम में आपकी बॉडी dehydration का शिकार हो सकती है। आपकी बॉडी में वाटर लेवल कम होने के कारण आप देखेंगे कि ठंड के टाइम में आपकी एड़ियां फट जाती है, हाथ भी ड्राई होने लग जाते हैं, आपकी स्किन भी रफ होने लग जाती है, और ये होता है आपकी बॉडी के वाटर लेवल का कम होने के कारण। क्योंकि फ्रेंड्स नॉर्मली हम प्यास लगती है तभी पानी पीते हैं और ठंड के मौसम में हमें कम प्यास लगती है, जो कि आपकी बॉडी का वाटर लेवल पूरा करने के लिए सफिशिएंट नहीं होता। इसलिए अपने वाटर लेवल को मेंटेन रखें। आपको प्यास नहीं भी लगे तो भी आप टाइम टाइम पर पानी पीते रहें, जिससे आपकी बॉडी और स्किन में फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहेगी और आपकी स्किन ड्राई भी नहीं होगी। इसके साथ ही साथ आपको अपनी बॉडी की इम्यूनिटी को मेंटेन करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि वाटर लेवल कम होने के कारण आपकी इम्यूनिटी पे भी इफेक्ट आता है, जिसके कारण आपको ठंड के टाइम में आप देखेंगे कि स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम होने के चांस बढ़ जाते हैं, जिसमें स्किन रैशेस है, एक्टोपिक डर्मेटाइटिस है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, बहुत ज़्यादा स्किन प्रॉब्लम होती है। इसलिए अगर आप अपनी बॉडी का वाटर लेवल मेंटेन रखेंगे तो आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होगी और आपको इस तरीके की प्रॉब्लम होने के चांसेस बहुत हद तक कम हो जाएंगे। इसलिए जो लोग स्वस्थ हैं उन्हें भी इस बात का खास ख्याल रखने की ज़रूरत है। रेगुलर एक्सरसाइज करें, डाइट न्यूट्रिशन का खास ख्याल रखें और सनलाइट एक्सपोजर ज़रूर लें। ठंड के टाइम में धूप कम आती है, इसलिए आपके जोड़ों में स्टीफनेस होने की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए टाइम टाइम पर जब भी समय मिले आप सनलाइट एक्सपोजर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दें और आप में से जो भी लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन बटन को भी दबाना ना भूलें ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम पर मिलते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।